Hello welcome back to the channel. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले Cakewalk पर Noise Reduction के बारे में। काफ़ी दिनों से आप लोगों के बहुत सारे रिक्वेस्ट आ रहे थे कि Cakewalk पर नॉइज रिड्यूस करके दिखाइए। तो एक बात मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि Cakewalk के अंदर ऐसी कोई प्लगइन नहीं है जिससे आप नॉइज को रिड्यूस कर सकते हैं। इस पर आपको एक नॉइज गेट मिलता है जो कि बहुत ही अलग तरीके से काम करता है। वो भी मैं आपको बताऊंगा कि नॉइज गेट का क्या काम होता है। तो Noise Reduction के लिए मैंने एक प्लगइन चुना है जो कि एब्सोल्युटली फ्री है। आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप मेरे टेलीग्राम पर जाकर सीधा ही उसे डाउनलोड करके अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल कर सकते हैं। एक्चुअली में ये जो प्लगइन है उसे आपको इंस्टॉल करने की भी ज़रूरत नहीं है, वो DLL फाइल में है। तो एक बार मैं आपको थोड़ा सा दिखा देता हूँ कि आपको करना क्या है। प्लगइन डाउनलोड करने के बाद आप क्या करेंगे, उसे एक्सट्रैक्ट करेंगे, जो कि नॉर्मल सी चीज़ है, आप लोग कर लेंगे। आपको जाना अपने जहाँ पर भी आपने डाउनलोड करा होगा वहाँ पर से आपको उसे कॉपी करके, और आप देखेंगे मैं कहाँ उसे पेस्ट करूँगा। ये अपना न्यू वॉल्यूम सी प्रोग्राम फाइल, उसके बाद फिर ये Cakewalk का जो यहाँ पर फोल्डर है उसमें जाएंगे और आप देखेंगे यहाँ पर एक फोल्डर है शेयर्ड प्लगइन्स। इस पर जाने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर बहुत सारी डॉट डी एल एल फाइलें दिख रही है। तो इसी जगह पर हमें उस फाइल को कॉपी करना है। मैं आपको दिखाता हूँ, उस प्लगइन का नाम है, आ, ये रहा अपना reafir standalone. आप देख सकते हैं इस जगह पर, यह आपके Cakewalk में नहीं होगा जब आप डाउनलोड करके उसे यहाँ पेस्ट करेंगे। उसके बाद फिर आपको क्या करना है, यहाँ पर पेस्ट करने के बाद आपको अपने Cakewalk पर जाना है और फिर प्लगइन को स्कैन करना है। उसके लिए क्या करेंगे, एडिट में जाएंगे और फिर ये प्रीफ्रेंसेस वाले ऑप्शन में, और इस जगह पर जाने के बाद आपको क्या करना है, VST सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पर ये स्कैन करना है। आप देखेंगे यहाँ पर C program file cakewalk VST plugin ये मेरा यहाँ पर ऐड है। अगर आपका नहीं होगा तो आप यहाँ से मैनुअली ऐड कर सकते हैं। इसके बारे में बहुत ही डिटेल में मैंने बात किया था एक दो शायद दूसरे या तीसरे पार्ट में, आप देख सकते हैं। तो ठीक है, इतना करने के बाद आपका जो प्लगइन है वो आ जाएगा। तो फिलहाल देखते हैं किस तरह से नॉइज रिड्यूस करना है। सबसे पहले हम सुनते हैं ये जो हमारे पास अभी फिलहाल सैंपल है वो बिना किसी Noise Reduction के कैसे साउंड करता है। Hello welcome back to the channel. आज के इस वीडियो में हम लोग देख रहे हैं कितना ज़्यादा नॉइज है इसमें। तो अभी हमें क्या करना होगा, सबसे पहले क्या करेंगे हम इसे यहाँ पर थोड़ा सा लूप करते हैं, जो नॉइज वाला प्रोफाइल होगा।
इतने से एरिया को मैंने लूप कर लिया है, इस जगह पर नॉइज है अपना। अब हम क्या करेंगे, डी प्रेस करते हैं, ये खुल गया हमारा कॉन्सोल। उसके बाद फिर एफएक्स वाले सेक्शन में जाकर प्लस वाले आइकन पर क्लिक करेंगे, इंसर्ट ऑडियो एफएक्स। अभी आप देख सकते हैं आपके Cakewalk में फिलहाल ये ऑप्शन नहीं होगा आ, रीफर का, क्योंकि इंस्टॉल नहीं होगा आपके कंप्यूटर में। जब आप इंस्टॉल करेंगे और कॉपी पेस्ट करेंगे वहां पर तो ये यहाँ इस जगह पर शो होगा। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ आप देख सकते हैं इसका इंटरफेस कुछ इस तरह से खुल जाता है। बहुत ही कमाल का प्लगइन है और इसके साथ जब भी आप इसे इंस्टॉल करेंगे तो इसके एक्चुअली ये बंडल में आता है, इसके साथ आपको बहुत सारे प्लगइन्स मिलते हैं, कंप्रेसर, इक्वलाइजर और भी बहुत तरह की चीज़ें। तो आपको सिर्फ अगर ये प्लगइन चाहिए तो आप सिर्फ इसके ही डीएलएल फाइल को वहाँ पर कॉपी पेस्ट करेंगे, अदरवाइज आप कंप्रेसर वगैरह इसका इस्तेमाल करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, आप देखेंगे इस जगह पर आपको कुछ ऑप्शन मिल रही है रीसेट का। सबसे पहले रीसेट करेंगे क्योंकि अगर पहले हमने कुछ किया होगा तो वो रीसेट हो जाएगा। उसके बाद क्या करेंगे, मोड में जाकर आप देखेंगे फिलहाल EQ वाले मोड पे, इसे हमें क्या करना पड़ेगा, सब्ट्रैक्ट वाले ऑप्शन में क्लिक करना होगा। उसके बाद फिर एडिट मोड में जाने के बाद यहाँ पर करेंगे प्रीसाइज और फिर FFT साइज में जाकर हमें यहाँ करना पड़ेगा 1024। इसके साथ आप थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, 1024 में अच्छा काम करता है ये। उसके बाद यहाँ पर एक चेकबॉक्स मिल रहा है आपको, जहाँ पर इसे क्लिक करना होगा, ऑटोमेटिकली बिल्ड नॉइज प्रोफाइल। इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे उसके बाद हमें क्या करना है, अपना जो ऑडियो उसे प्ले करना है। स्टॉप करेंगे। अभी देखिए इसने क्या किया, नॉइज जो अपना नॉइज था उसे इसने रीड कर लिया है और उसका लेवल यहाँ पर सेट कर दिया है। तो अभी क्या होगा मैं आपको दिखाऊं, अब इसको ये जो ऑटोमेटिकली बिल्ड वाला था उसे हम ऑफ कर देंगे। उसके बाद फिर प्ले करके देखेंगे ऑडियो को। सॉरी मैंने लूप कर दिया था, एक बार उसे अनलूप करते हैं पहले। अभी मैं क्या करता हूँ, थोड़ी देर के लिए अपना जो माइक्रोफोन है उसे ऑफ कर देता हूँ, सो दैट अभी जो रियल टाइम में जो नॉइज रिकॉर्ड हो रही है वो ना रिकॉर्ड होके आपको सिर्फ जो हमने रिकॉर्ड किया था इसके अंदर वो उसका नॉइज आप अच्छे से सुन पाएंगे। तो ऑफ करके मैं एक बार आपको सिर्फ सुनाता हूँ ये जो अंदर हमारा ऑडियो चल रहा है उसे। Hello, welcome back to the channel. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले noise. Hello, welcome back to the channel. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले Noise Reduction के बारे में।
तो जैसा कि देख सकते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से काम कर रहा है हमारे ये प्लगइन, काफी बेहतरीन तरीके से नॉइज को ये रिड्यूस कर रहा है। तो अभी हम क्या करेंगे, थोड़ा सा एक चीज मैं आपको दिखाता हूँ कि बार बार हमें जब भी आप प्लगइन को इंसर्ट करेंगे तो ये कुछ इस तरह से होगा, है ना। तो अब बार बार आपको वो प्रीसाइज और ये सब्ट्रैक्ट करने की जरूरत नहीं है। आप क्या करेंगे, एक बार मैं इसको कर लेता हूँ सब्ट्रैक्ट, उसके बाद फिर प्रीसाइज और ये 1024। इसमें करने के बाद आपको क्या करना है, इस प्रीसेट को सेव कर लेना है। उसके लिए हम क्या करेंगे, सेव बैंक पर जाएंगे और इसका नाम हम रख देते हैं नॉइज noise reduction. सेव करते हैं इसे। तो मैं क्या करता हूँ, अभी इस प्लगइन को एक बार क्लोज करते हैं और यहाँ से इसे डिलीट करते हैं और फिर से इसे इंसर्ट करते हैं। ये रहा हमारा रीफर। अभी आप देख सकते हैं इसमें फिर से वो रिसेट हो चुका है। तो हमें डायरेक्टली क्या करना है, लोड बैंक पर जाना है और ये रहा अपना noise reduction. ओपन करते हैं, आप देख सकते हैं। बस अभी आपको क्या करना है, सिर्फ इस बटन पर क्लिक करना है और फिर सिर्फ नॉइज वाले प्रोफाइल को सिलेक्ट करके इसे एक बार इसमें प्ले करना है। वो रीड कर लेता है, उसके बाद फिर आपको इस ऑप्शन को ऑफ करके सिंपली बस आपको छोड़ देना है। तो बस सही था हमारा noise reduction. नॉइज गेट क्या होता है, मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि नॉइज गेट में क्या होगा, जब भी आप नॉइज गेट प्लगइन को डालेंगे किसी भी सॉफ्टवेयर पर, तो वो जब भी आपका ऑडियो, जब आप कोई भी ऑडियो रिकॉर्ड करेंगे या कोई इंस्ट्रूमेंट चल रहा है आपका, तो जब दो वर्ड्स के बीच में जो गैप होंगे, मान लीजिए आप कोई गाना बनाते हैं तो एक वर्स दो वर्स के बीच में जो गैप है, उस गैप में वो क्या करेगा, उस नॉइज को रिड्यूस कर देगा। लेकिन जहां पर आपकी ऑडियो चल रही होगी वहां पर कोई रिडक्शन नहीं होगी गेट में, तो गेट का ही काम होता है। तो आशा करते हैं आज की ये जो वीडियो आप लोगों को आ, समझ में आ गया होगा। और जाने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर मेरी वीडियो से आपको थोड़ी भी हेल्प मिलती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक किया करिए। और इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपको कोई परेशानी है, कोई दिक्कत है, आप नीचे मुझे कमेंट्स बॉक्स में बता सकते हैं, या फिर आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर भी मुझे मैसेज कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने अगले किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, थैंक यू।